poshan tracker App में जब हम लोग किसी भी लाभार्थी का THR का फॉर्म भरते हैं तो उस समय किसी किसी आंगनबाड़ी बहनों को यहाँ पे एक एरर भूल का मैसेज दिखाई देता है और यहाँ पे लिखा होता है THR 25 दिनों के लिए पहले से ही दिया गया है। तो अगर आप लोगों को इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है THR फॉर्म भरते समय, तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है और इसको हम लोग कैसे ठीक कर पाएंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में यही सारी जानकारी आपको इस वीडियो में समझाने वाले हैं, तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए और इस वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आप लोग को आज की ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो इस, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसे कि मान लीजिए अगर हम लोग किसी भी लाभार्थी का THR का फॉर्म भरते हैं तो यहाँ पे जो, अ, चेक बॉक्स दिया रहता है इस पे हमको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे 25 दिनों की संख्या डालेंगे। उसके बाद आप क्या करेंगे कि यहाँ पे जो सबमिट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और ये जो ऑप्शन है अगर आप लोग भरना चाहें तो इसको भर सकते हैं, किसी भी एक कैटेगरी को सिलेक्ट करके। नहीं भरना चाहते हैं तो इसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए इस प्रकार से जो THR का फॉर्म है वो सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। तो जो प्रॉब्लम है वो कहाँ पे आ रही है, तो चलिए हम आपको बताते हैं कि प्रॉब्लम कैसे आ रही है और कैसे इसको ठीक कर सकते हैं। तो फिर से किसी एक लाभार्थी के थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और add growth and nutrition details पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का पेज आपका ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे पोषक हस्तक्षेप वाले पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का पेज आपको देखने को मिल जाएगा। तो देखिए जिस भी आंगनबाड़ी बहनों को यहाँ पे एरर की प्रॉब्लम दिखाई देती है तो क्यों दिखाई देती है, यहाँ पे आप लोग ध्यान से समझिएगा। जैसे कि मान लीजिए कि किसी लाभार्थी का THR का जो टाइमिंग है वो 25 दिनों के लिए हम लोग देते हैं, तो 25 दिनों के लिए देते हैं तो जब तक उस लाभार्थी का 25 दिन कंप्लीट नहीं हो जाता है तो आप लोग दोबारा से फिर THR कर देते हैं। तो वही प्रॉब्लम आती है कि THR पहले से ही दिया गया है और यहाँ पे एक मैसेज देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप लोग देखे होंगे जी, यहाँ पे पोषक हस्तक्षेप पे क्लिक करते ही यहाँ पे पहले से ही 25 दिन लिखा आता है इस बॉक्स में। तो उस बॉक्स में अगर लिखा आता है तो आप लोग उस लाभार्थी का THR नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अभी उस लाभार्थी का जो THR का, अ, दिन है वो कंप्लीट नहीं हुआ है। यानी कि 25 दिन जब तक उस लाभार्थी का पूरा नहीं होगा आप लोग उस लाभार्थी का THR का फॉर्म नहीं भर सकते हैं। ऐसा क्यों होता है? जैसे कि मान लीजिए कहीं कहीं पे जो THR बांटने का जो टाइमिंग है वो थोड़ा अलग-अलग हो सकता है। कहीं कहीं पे 20 तारीख को बांटते हैं, कहीं 25 तारीख को बांटते हैं। इस प्रकार की जो टाइमिंग है वो टाइमिंग गड़बड़ हो जाती है, जिसके कारण 25 दिनों का जो टाइम है वो कंप्लीट नहीं हो पाता है। और फिर से जो दोबारा THR जब हम लोग बांटते हैं तो उस लाभार्थी का जो THR का फॉर्म भरते हैं तो उसमें यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ी हो जाती है। तो आप लोग इतना ध्यान दीजिएगा कि जिस दिन आप लोग लाभार्थी को THR का फॉर्म भरते हैं उसी दिन सभी लाभार्थी का एक ही बार आप लोग THR का फॉर्म भर दीजिए, जिससे कि क्या होगा कि अगली बार जब आप लोग THR का फॉर्म भरेंगे तो 25 दिन तो कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद आप लोग भरेंगे तो यहाँ पे आपको एरर भूल का मैसेज नहीं दिखाई देगा। इसी प्रकार से आप लोग किसी भी लाभार्थी का THR करते हैं, प्रत्येक महीना आप लोग एक डेट फिक्स कर लीजिए कि मान लीजिए जो THR वितरण है वो तो हो ही गया, उसके बाद एक डेट फिक्स कर लीजिए कि THR वितरण के अट्ठाईस तारीख, सत्ताईस तारीख या उनतीस तारीख, कोई भी एक डेट फिक्स कर लीजिए, उसी डेट को आप लोग THR का फॉर्म भरिए। तो ऐसा करने से क्या होगा कि जो भी लाभार्थी है उनका THR आप लोग आसानी से भर सकते हैं। उम्मीद है आपको आज की इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी कि THR का फॉर्म कैसे भरना है। बाकी जो भी लाभार्थी है, जैसे कि जो बच्चे हैं, इनका THR का फॉर्म तो सभी बच्चों का तो आधार वेरीफाई नहीं हुआ होगा, क्योंकि अभी जो बच्चे हैं सिर्फ उनका न्यू रजिस्ट्रेशन वाले बच्चे का ही आधार वेरीफाई हो रहा है। बाकी जो पहले से पंजीकृत बच्चे हैं उनका आधार वेरीफाई करने का ऑप्शन नहीं दिया गया है। और जैसे कि जो भी बच्चे का आधार वेरीफाई हो चुका है उनका भी आप लोग THR का फॉर्म ज़रूर भर देंगे। तो इसी प्रकार से आपको THR का फॉर्म भरनी है। तो बस आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप लोगों को पोषण ट्रैकर ऐप से रिलेटेड कोई भी मन में सवाल या सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स के नीचे कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।